हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम महत्वपूर्ण दीर्घ उत्तरीय प्रश्नों को देखेंगे जो आपके पेपर में जो आज प्रश्न करवाएंगे सेम टू सेम यही प्रश्न छपेंगे। तो फ्रेंड्स, आपसे सिर्फ इतना निवेदन करते हैं कि जितना भी प्रश्न करवाएं उन सभी प्रश्नों को आप एक दो बार जरूर देखिएगा। ये प्रश्न ऐसे हैं कि जो आपके बोर्ड के एग्ज़ाम में कम से कम तीन से चार बार ये प्रश्न पूछे जा चुके हैं। ठीक है फ्रेंड्स, तो 2023 के बोर्ड के एग्ज़ाम में 21 फरवरी को ये प्रश्न जरूर आएगा। चलिए फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करते हैं। फ्रेंड्स, ये आपके सामने पहला सवाल है। यदि बिंदु ए यक्स कामा वाई, बी एक कामा दो तथा सी दो कामा एक से बने त्रिभुज ए बी सी का क्षेत्रफल पाँच छः वर्ग इकाई है तो सिद्ध कीजिए कि यक्स प्लस वाई बराबर पंद्रह। ठीक है, आपको सिद्ध करना है। देखिए फ्रेंड्स, आपको इस सवाल को बोर्ड के एग्जाम में इस सवाल को आप हल कैसे करेंगे, पहले लिखिएगा प्रश्नोत्तर संख्या। देखिए प्रश्नोत्तर संख्या आपका एक है तो एक कर लीजिएगा, ठीक है, और इस तरह बराबर कर लीजिएगा। ठीक है फ्रेंड्स, देखिए अब इस सवाल में आपका दिया है, यानी कि यहाँ पे लिख लीजिएगा कि दिया है, ठीक है, जैसे लिख रहे हैं कॉपी पे उसी तरह बोर्ड के एग्जाम में लिखिएगा फ्रेंड्स। ठीक है, एक नंबर भी नहीं कटेगा। देखिए आपका दिया है कि ए जो दिया है आपका यक्स कामा वाई दिया है, और बी जो दिया है आपका कितना दिया है एक कामा दो दिया है, और सी जो दिया है आपका दो कामा एक दिया है। ठीक है, आपको देखिए फिर इसके अलावा दिया है कि त्रिभुज ए बी सी का क्षेत्रफल दिया है, का क्षेत्रफल बराबर कितना है छः वर्ग इकाई, वर्ग इकाई। इस तरह ही कॉपी पर लिखिएगा, जो चीज़ दिया रहता लिखना पड़ता है। आपको सिद्ध करना है, यहाँ पे लिखिएगा सिद्ध करना है, सिद्ध करना है। ठीक, क्या सिद्ध करना है कि यक्स प्लस वाई बराबर पंद्रह। अब देखिए फ्रेंड्स, इस सवाल को लगाएंगे कैसे, त्रिभुज का क्षेत्रफल, देखिए निर्देशांक दिया है आपका, त्रिभुज का क्षेत्रफल लगाना है तो यहाँ पे लिखिएगा हल, यहाँ पे ऐसे लिख लीजिएगा हल। ठीक, अब देखिए त्रिभुज ए बी सी का क्षेत्रफल का फार्मूला लिखिएगा, त्रिभुज ए बी सी का क्षेत्रफल फार्मूला क्या होता है, एक बटा के दो कोष्ट में यक्स वन, ठीक है, कोष्ट में Y two minus Y one plus X two Y one minus Y three, Y two minus Y three होता है। ठीक है फ्रेंड्स, यहाँ पे Y three minus Y one होता है, प्लस देखिए यहाँ पे प्लस करके लिखिएगा आप X three Y one minus Y two और कोष्टक बंद। ठीक है, अब यहाँ पे देखिए लिख लिए ये सब। अब यहाँ पे मान रखिए, देखिए कैसे रखेंगे, एक बटा के दो यक्स वन का मान कितना, अब यहाँ पे मान लीजिएगा फ्रेंड्स, ठीक है, अब यहाँ पे मान लीजिएगा, देखिए आपका ये यक्स वन है, ये वाई वन है, ये यक्स टू है, ये वाई टू है, ये यक्स थ्री है, ये वाई थ्री है, ठीक, इस तरह मान लेंगे। यक्स वन का मान कितना है, यक्स है तो यक्स रख लीजिए, वाई टू का मान दो, वाई थ्री का मान एक, यक्स टू का मान है आपका एक, वाई थ्री का मान है एक, माइनस वाई वन का मान है आपका वाई, यक्स थ्री का मान है आपका दो, वाई वन का मान है वाई, वाई टू का मान कितना है आपका दो है, ठीक, कोष्ठ बंद। अब त्रिभुज ए बी सी का क्षेत्रफल कितना दिया है, छः, तो यहाँ पे आप छः रख लीजिएगा। अब इसको हल कीजिए। देखिए फ्रेंड्स दो को क्या करेंगे आप, यहाँ पे देखिए आप दो के इधर करेंगे गुणा तो दो छः का कितना हो जाएगा, बारह हो जाएगा बराबर। देखिए दो में से एक जाएगा एक, ठीक है, दो में से एक जाएगा एक, एक का एक्स में करेंगे गुणा कितना हो जाएगा, यक्स हो जाएगा, प्लस एक का करेंगे तो वन माइनस कितना हो जाएगा वाई, इसका करेंगे देखिए दो का वाई में करेंगे दो वाई, इसका करेंगे दो दूना के चार, ठीक, यहाँ पे बारह है तो बारह रहने दीजिए, ठीक। अब देखिए फ्रेंड्स क्या होगा, यहाँ पे यक्स तो यक्स रहने दीजिए। अब यहाँ पे देखिए आप एक और माइनस चार तो कितना हो जाएगा, माइनस तीन होगा, वाई वाई करेंगे तो माइनस प्लस वाई हो जाएगा, ठीक। यहाँ पे आपका बारह, ये यक्स माइनस तीन प्लस वाई हो जाएगा। अब तीन को इधर पक्षांतर कर लीजिए, देखिए बारह तीन इधर आ गया तो प्लस तीन हो जाएगा और यहाँ पे यक्स प्लस वाई बचेगा। अब इसको जोड़ लीजिए, बारह तीन कितना होगा आपका, पंद्रह होगा और यक्स प्लस वाई हो जाएगा, यानी कि इसको इस प्रकार भी लिख सकते हैं। और फ्रेंड्स यहाँ पे बराबर का चिन्ह जरूर दीजिएगा, ठीक है, इस तरह बराबर का देते रहिएगा, काला पेन से दे दीजिए या इसी पेन से, ब्लू पेन से ही दे सकते हैं। अब कितना है, यक्स प्लस वाई बराबर पंद्रह, और इस तरह आप इसको घेर लीजिएगा। और देखिए फ्रेंड घेरने के बाद अब देख लीजिए कितना लाना था सिद्ध करके, सिद्ध करना था यक्स प्लस वाई बराबर पंद्रह, आपको हल करने के बाद क्या है, यक्स प्लस वाई बराबर पंद्रह, ठीक है, लिख दीजिएगा इति सिद्धम, लिख दीजिए इति सिद्धम सिद्धम, ठीक है। तो इस प्रकार से सवाल को हल कीजिएगा। चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। आपके सामने अगला नंबर का सवाल है दूसरा नंबर का। देखिए जब दूसरा आ जाएगा तो इसी प्रकार लिखिएगा प्रश्नोत्तर, ठीक है, एकदम कॉपी पे इसी तरह लिखिएगा फ्रेंड्स, प्रश्नोत्तर संख्या। दूसरा हल कर रहे हैं तो इस तरह दूसरा कर लीजिएगा और इस तरह। और फ्रेंड्स दिए देखिए यहाँ पे आपका दिया क्या है, दिया है कितना है, ए कामा जीरो, फिर अगला बिंदु दिया है जीरो कामा बी, तीसरा बिंदु दिया है यक्स कामा वाई, ठीक है। आपको सिद्ध करना है, देखिए सिद्ध करना है। लिख लीजिए, देखिए यक्स बटा के ए वाई अपान बी बराबर ए, ठीक है। अब देखिए फ्रेंड्स इसको आप मान लीजिएगा, इसको यक्स वन मानिएगा, ये वाई वन हो जाएगा, ये यक्स टू हो जाएगा, ये वाई टू हो जाएगा, ये यक्स थ्री हो जाएगा, ये वाई थ्री हो जाएगा। अब देखिए फ्रेंड्स इसको हल करना है, चलिए हल करते हैं, ठीक है। यहाँ पे लिखिएगा हल। अब सवाल में फ्रेंड्स देख लीजिए कि आपको करना क्या है कि ये आपको क्या है, संरेख है, तो संरेख का कंडीशन लिखिएगा, यहाँ पे लिखिएगा हल में, यहाँ पे लिखिए संरेख, संरेख। अब इसका फार्मूला लिखिए, देखिए संरेख का फार्मूला क्या होता है, चलिए यहाँ से लिख देते हैं संरेख का फार्मूला। देखिए आपका फार्मूला त्रिभुज का ही होता है, बस इसको जीरो के बराबर दिखाना होता है। Y two minus Y three plus X two Y three minus Y one X three Y one minus Y two बराबर, जब संरेख होता है तो किसके बराबर होता है, जीरो के बराबर। अब यहाँ बिंदु का नाम रख दीजिए, देखिए यक्स वन के जगह कितना है, देखिए यहाँ पे यक्स वन की जगह पे ए है तो यहाँ पे ए रखिएगा, वाई टू की जगह पे कितना है आपका बी है तो बी रखिएगा, वाई थ्री की जगह पे कितना है वाई है तो वाई रख लीजिएगा, प्लस यक्स टू की जगह पे कितना है जीरो, तो वाई थ्री का मान कितना है वाई, वाई वन का मान कितना है जीरो, प्लस यक्स थ्री का मान कितना है आपका यक्स, वाई वन का मान कितना है आपका जीरो, वाई टू का मान कितना है बी है तो बी रख लीजिए और बराबर जीरो हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए फ्रेंड्स क्या करेंगे, ए का बी में करेंगे तो कितना हो जाएगा ए बी हो जाएगा, माइनस ए का वाई में करेंगे तो ए वाई हो जाएगा, और जब जीरो को गुणा करेंगे तो इसका मान कितना हो जाएगा जीरो, तो इसको हटा दीजिए, या लिखना होगा तो एक बार जीरो रख सकते हैं, ठीक है, जीरो होगा, यक्स का जीरो में करेंगे तो जीरो होगा, माइनस यक्स बी हो जाएगा और बराबर जीरो हो जाएगा। देखिए यहाँ पे आपका है A B minus A Y और माइनस एक्स बी बचेगा और बराबर जीरो हो जाएगा। अब क्या कीजिए कि इन दोनों की इधर पक्षांतर कर लीजिए, तो यहाँ पे ए बी हो जाएगा, यहाँ पे क्या होगा ए वाई माइनस है तो प्लस एक्स बी, ठीक है। अब देखिए फ्रेंड्स आपको लाना कितना है, ठीक है, यहाँ पे देखिए आप X upon A plus Y upon B बराबर एक लाना है ना, तो आप क्या कीजिए यहाँ पे लिखिएगा, देखिए लिखिए दोनों पक्षों में, दोनों पक्षों में ए बी से भाग देने पर, भाग देने पर, अब चलिए देखिए ए बी बराबर A Y plus X B, देखिए दोनों पक्षों में देना भाग, तो देखिए यहाँ पे ए बी का भाग देना है और इधर भी कितने से देना है, ए बी से देना है, ठीक है। देखिए ए बी से ए बी कटेगा आपका, एक बच जाएगा यहाँ पे, इसको अलग अलग लिख सकते हैं, देखिए ए वाई बटा ए बी लिख लिख लीजिए, यक्स बी बटा क्या लिखेंगे ए बी लिखेंगे, ठीक। अब फ्रेंड्स देखिए क्या करना है आपको, यहाँ पे एक बना लीजिए, यहाँ ए से ए कटेगा तो वाई अपन क्या बचेगा आपका बी बचेगा, बी से बी कटेगा तो यक्स अपन ए बचेगा। अब इसको पहले लिख सकते हैं इस तरह, ठीक है। यहाँ पे लिख लीजिएगा x upon A plus Y upon B और बराबर कितना है एक, ठीक है। और फ्रेंड्स देखिए आप हल करने के बाद अब यहाँ पे बराबर का चिन्ह इस तरह बना लीजिए लास्ट में, ठीक है। जितने स्टेप में किए बराबर का चिन्ह इस तरह दे देंगे तो यही क्वेश्चन देखने में अच्छा लगेगा। सभी प्रश्नों के सामने इस तरह, सभी स्टेप के सामने इस तरह बना लीजिएगा। अब देखिए फ्रेंड्स जो ये लास्ट में आया इसी को आप इस तरह घेर लीजिए, ठीक। अब देखिए फ्रेंड्स आपको सिद्ध कितना करना था, कलम मिला लीजिए, x upon A plus Y upon B बराबर एक, और आपका आया कितना है यहाँ पे x upon A plus Y upon B बराबर एक, और ये हो गया आपका इति सिद्धम, इति सिद्धम। फ्रेंड्स ये कोई प्रश्न जो है आपका 2022 में आ चुका है, ठीक है, 2022 में, 2019 में, ठीक है। ये प्रश्न आपके कई बार रिपीट है, ठीक है, तो इन प्रश्नों को आप ध्यान दीजिए। चलिए अगले सवाल को हल करते हैं। आपके सामने तीसरा नंबर का सवाल है कि k के किस मान के लिए बिंदु k कामा माइनस वन, दो कामा एक और चार कामा पाँच एक रेखा में, इस पॉइंट को ध्यान दीजिएगा, एक रेखा में। अब इसको प्रश्नोत्तर संख्या अपने कॉपी पर इस तरह लिखिएगा, प्रश्नोत्तर संख्या कौन सा करना है आपको, तीन करना है तो इस तरह तीन दे दीजिएगा, ठीक। अब यहाँ पे लिखिएगा फ्रेंड्स, देखिए दिया है, दिया है, क्या दिया है कि k कामा माइनस वन दिया है, अगला दिया है कि दो कामा एक दिया है और चार कामा पाँच दिया है, ठीक है। अब यहाँ पे आपको क्या करना है, k का मान ज्ञात करना है ना, तो यहाँ पे लिख लीजिए k बराबर क्वेश्चन मार्क। इसको चाहेंगे तो आप इस तरह घेर दीजिएगा जिससे एग्जामिनर को पता रहे कि क्या ज्ञात करना है आपको, इस तरह घेर लीजिएगा। अब यहाँ पे लिखिए हल, यहाँ पे लिखेंगे हल, ठीक है। अब इस जो पॉइंट है इसको मान लीजिएगा यक्स वन है, ये वाई वन है, ये यक्स टू है, ये वाई टू है, ये यक्स थ्री है, ये वाई थ्री है। अब देखिए जब तीन बिंदु एक रेखा में होते हैं तो उसे बोलते हैं कि यहाँ लिख सकते हैं कि तीनों बिंदु एक रेखा में है। यहाँ पे लिख लीजिए तीनों बिंदु एक रेखा में है, एक रेखा में है, अर्थात अर्थात संरेख, ठीक है, क्या है संरेख। तो फ्रेंड्स अभी आपको सवाल बताएं कि संरेख का कंडीशन क्या होता है, ठीक है। यहाँ पे लिखिएगा संरेख, ठीक है, संरेख, संरेख का कंडीशन अभी आपको बताए हैं। चलिए फार्मूला लिख लेते हैं संरेख का। तो आपका फार्मूला क्या बताएं फ्रेंड्स, देखिए अभी यक्स वन यहाँ पे होगा आपका y two minus Y three plus x two Y three minus Y one plus X three Y one minus Y two, और बराबर जब संरेखा तो क्या होगा, जीरो के बराबर आपको दिखाना है। चलिए अब यहाँ पे बिंदु का नाम जो माने सब रख लीजिए, एक्स का मान कितना है, एक्स वन का मान के, वाई टू का मान कितना है एक, वाई थ्री का मान कितना है पाँच, पाँच रख लीजिए, प्लस एक्स टू का मान कितना है आपका दो, वाई थ्री का मान कितना है आपका पाँच, वाई वन का मान कितना है माइनस, देखिए माइनस है तो माइनस माइनस क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा, ठीक है। एक्स थ्री का मान कितना है आपका चार, वाई वन का मान यहाँ पे रख लीजिए माइनस एक है तो माइनस एक कीजिए, वाई टू का मान माइनस एक कर लीजिए और बराबर जीरो, ठीक है। अब इसी को हल कीजिए, ठीक। देखिए यहाँ पे आप कैसे हल करेंगे, देखिए के घटाएंगे तो माइनस कितना बचेगा चार, दो गुणे पाँच कितना हो जाएगा छः हो जाएगा, ये चार गुणे कितना हो जाएगा माइनस दो हो जाएगा और बराबर जीरो। देखिए गुणा करेंगे तो माइनस कितना हो जाएगा फोर के हो जाएगा, और ये दो छक्का बारह होगा, ये चार दूना के आठ माइनस आठ हो जाएगा बराबर जीरो हो जाएगा, ठीक है। देखिए माइनस फोर के अब घटाइए तो कितना प्लस चार हो जाएगा यहाँ पे और बराबर जीरो। पक्षांतर कर लीजिए तो माइनस चार के बराबर माइनस चार, देखिए माइनस से माइनस आपका कट जाएगा, ठीक है। देखिए अब के बराबर क्या होगा, के बराबर हो जाएगा चार बटा के चार, के का मान कितना आया आपका चार के चार, चार से कट जाएगा तो कितना आएगा एक आ जाएगा। और फ्रेंड्स यही आपको ज्ञात करना था, तो के का मान कितना आया आपका एक, इस तरह इसको घेर लीजिएगा, ठीक। और यहाँ पे आप जो स्टेप करें इसको लास्ट में बराबर का चिन्ह इस तरह दे दीजिएगा, जरूर दीजिएगा, ठीक है, जिससे प्रश्न देखने में अच्छा लगता है, स्टेप बाय स्टेप समझ में आता है किसी स्टेप में आप किए हैं हल, ठीक। और यही क्या हो जाएगा आपका आंसर, तब यहाँ पे आंसर लिख लीजिए, यही आपको क्या हो जाएगा आंसर, ठीक है। तो फ्रेंड्स इस प्रकार से इस सवाल को हल करना था। चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। अगला नंबर का सवाल है कि वह अनुपात ज्ञात कीजिए जिसमें बिंदु माइनस तीन कामा दस और छः कामा माइनस आठ को मिलाने वाले रेखाखंड को बिंदु माइनस एक कामा छः विभाजित करता है। अब देखिए इस सवाल को आप कैसे लगाएंगे, यहाँ पे पहले प्रश्नोत्तर संख्या लिख लीजिएगा अपना, प्रश्नोत्तर संख्या चौथा हल कर रहे हैं आप, चौथा नंबर का, तो चौथा नंबर इस तरह डाल लीजिएगा, ठीक। अब देखिए इतना करने के बाद आपको क्या करना है कि यहाँ पे देखिए वह अनुपात ज्ञात कीजिए जिसमें बिंदु माइनस तीन कामा दस और छः कामा माइनस आठ को मिलाने वाला रेखाखंड को बिंदु इतना विभाजित करता है। जो ये लिखा है ना उसी को मान लीजिए। देखिए यहाँ पे मानेंगे, माना माना, ठीक है, कैसे जो लिखा है उसी को लिख लीजिए, ठीक है। देखिए यहाँ से बिंदु बिंदु माइनस तीन कामा दस और छः कामा माइनस आठ को मिलाने वाला रेखाखंड को मिलाने वाला, ठीक है, वाला, ठीक है, यहाँ से देख सकते हैं वाला रेखा खंड, रेखा खंड, ठीक है, रेखाखंड को बिंदु, बिंदु माइनस एक कामा छः विभाजित करता है। रेखाखंड को बिंदु इतना के अनुपाते वन, ठीक है, के अनुपाते वन में विभाजित करता है, में विभाजित, विभाजित करता है, ठीक है। मान लिए के अनुपात वन में विभाजित करता है, मान लीजिए इस तरह ना। अब देखिए आपको क्या करना है अगला स्टेप में, इस तरह आप एक रेखा बना लीजिएगा जिसे एग्जामिनर देखते ही समझ जाए कि आप इस सवाल में किए क्या है। ए और बी क्या है, देखिए माइनस तीन कामा दस और छः कामा माइनस आठ, ठीक। इस पे कहीं एक बिंदु ले लीजिए, मान लीजिए यहीं पे बिंदु ले लेते हैं जिस माइनस एक कामा छः है, इसको माने कितना के अनुपात है, इधर मान लीजिए ये यहाँ पे डी दे दीजिए, यानी ए डी को के के और डी बी को एक के अनुपात में विभाजित करता है, यानी के वन। अब देखिए फ्रेंड्स इतना करने के बाद आपको करना क्या है। अब देखिए फ्रेंड्स यहीं पे आप क्या दिखा देंगे, ये आपका यक्स वन है, ये वाई वन है, ये यक्स टू है, ये वाई टू है। इसको आप सिर्फ यक्स और वाई मान लीजिए, ये वाई है, ये आपका क्या है यम वन का मान, ये है आपका यम टू का मान। इस तरह बस दिखा लीजिएगा, बनाने के बाद इस तरह बस दिखा देंगे ना तो आपको अलग से मानने की कोई ज़रूरत नहीं है। अब देखिए विभाजित करता है ना तो हमेशा जब विभाजित करेगा, जब तक सवाल में ना कहे आपको कि अंतर्विभाजित कर रहा है या बाह्य विभाजन, हमेशा आप सूत्र में हमेशा प्रयोग करिएगा अंतर्विभाजन वाला फार्मूला, ठीक है। यहाँ पे पहले अंतर्विभाजन वाला फार्मूला लिखिए, ठीक है। यहाँ रेखा खंड, रेखा खंड का अंतर्विभाजन, अंतर्विभाजन, चलिए इसका सूत्र लिख लीजिए पहले, विभाजन, तभी सवाल लगाएंगे ना, अंतर्विभाजन। देखिए अंतर्विभाजन करता है तो यक्स कामा वाई निर्देशांक होगा आपका, देखिए यम वन के साथ ही आपका यक्स टू होगा प्लस यम टू के साथ ही आपका यक्स वन होगा अपान यहाँ पे M one plus M two होगा, अंतर्विभाजन का फार्मूला है। देखिए फिर यहाँ पे क्या होगा, M one Y two plus M two Y one upon M one plus M two, ठीक। अब यहाँ पे सिर्फ आपको मान रख के हल करना है, ठीक है। चलिए अब मान रख के हल करते हैं। देखिए यहाँ पे यक्स, यक्स कामा वाई का मान कितना दिया है, माइनस एक कामा छः है, बराबर। यम वन का मान कितना है फ्रेंड्स, यम वन का मान के है, के गुणे यक्स टू का मान कितना है, यक्स टू का मान छः है तो छः रखिए, प्लस एम टू का मान कितना है, वन मान है तो वन रखिए, यक्स वन का मान कितना है आपका माइनस तीन तो माइनस तीन रख लीजिए बटा के M one plus M two यानी के प्लस वन हो जाएगा। अब कामा बनाइए, एम वन का मान आपका के है के कीजिए, वाई टू का मान कितना है माइनस आठ है तो माइनस आठ कीजिए, प्लस एम टू का मान कितना एक और वाई वन का मान कितना है दस है तो दस रख लीजिए अपन M one plus M two यानी के प्लस वन। ठीक, अब देखिए फ्रेंड्स क्या करना है आपको, अब यहाँ से माइनस एक कामा छः कीजिए, देखिए गुणा कर लीजिए छः के, इसका गुणा करेंगे माइनस तीन अपान के प्लस वन कामा, इसका गुणा करेंगे माइनस आठ के, इसका गुणा करेंगे कितना होगा प्लस दस हो जाएगा अपान के प्लस वन। ठीक, देखिए अब क्या हुआ कि एक का मान जो है अब किसके बराबर, जैसे यहाँ पे ये यक्स का मान है तो यहाँ पे इसका यक्स का मान ये है, वाई का मान है तो वाई का मान ये है, तो क्या करेंगे इसका तुलना कर देंगे। ठीक है, यहाँ पे लिखेंगे तुलना करने पर, दोनों पक्षों की तुलना करने पर, दोनों पक्षों की तुलना करने पर, तुलना करने पर, तुलना करने पर, जब तुलना करने पर लिख लिए यानी माइनस एक का मान किसके बराबर होगा, इस यक्स का मान इस यक्स के बराबर हो, यानी छः के माइनस तीन अपान के प्लस वन। ठीक है, अब इसको हल कर लीजिए। देखिए इसका गुणा करेंगे तो माइनस एक का गुणा करेंगे तो माइनस के हो जाएगा, माइनस एक का माइनस एक में करें, माइनस एक का प्लस एक में करेंगे तो माइनस एक हो जाएगा और छः के माइनस तीन हो जाएगा। ठीक है, अब यहाँ पे इसको हल कीजिए। देखिए छः क्योंकि इधर माइनस के छः के कोई माइनस छः के हो जाएगा, ये माइनस तीन है तो माइनस इधर आएगा प्लस एक हो जाएगा। ठीक है, अब ये माइनस कितना हो जाएगा सात के, ये माइनस कितना हो जाएगा माइनस दो हो जाएगा, तो के बरा देखिए माइनस से माइनस काट दिए तो के बरा कितना हो जाएगा दो बटा के सात हो जाएगा, यानी के का मान कितना पता चला यहाँ पे, के का मान आया दो बटा के सात आया। ठीक है, के का मान जब दो बटा के सात आया, अब यहाँ पे आपको वाई वाई से तुलना करने की कोई ज़रूरत नहीं, यदि करना चाहते तो करेंगे ठीक है, लेकिन आपका मान इतना ही आएगा। ठीक है, देखिए यक्स यक्स से हम के का मान ज्ञात कर लीजिए। अब आपको इसका क्या करना है कि इसका निर्देशांक ज्ञात करना है ना, इसका आपको निर्देशांक जैसे ज्ञात करना होगा सवाल में कि निर्देशांक इसका बताइए, तो निर्देशांक किस तरह बताएंगे। सॉरी दोस्तों, पहले सवाल देख लीजिए। सवाल में क्या है आपका कि विभाजित यानी रेखाखंड को बिंदु इतना में किस में विभाजित करते हैं, निर्देशांक नहीं ज्ञात करना, निर्देशांक ज्ञात करना रहता है तो यहाँ पे मान रख के बस हल कर लेते हैं। यहाँ पे अनुपात पूछ रहे हैं तो अनुपात कितना माने थे आप, अनुपात माने थे के अनुपात है वन, तो इसका अनुपात कितना आया दो अनुपात सात आया, ये अनुपात में हो गया। ठीक है, यही आपका क्या हो जाएगा आंसर हो जाएगा, बस इस तरह आप घेर लीजिएगा इसको, और यही क्या होगा आपका आंसर हो जाएगा। ठीक है, तो आपको सिर्फ एक ही के तुलना करके यहाँ पे हल करना था। आप दोनों को करेंगे तभी दो बटा के साथ ही आएगा। आप हल करना चाहते हैं तो हल करके देख लीजिएगा, आपका दो बटे के साथ ही आएगा। ठीक है, चलिए अगले नंबर के सवाल को हल करते हैं। देखिए फ्रेंड्स, ये आपके सामने पांचवा नंबर का सवाल है, तो इसको भी आप कैसे लिखेंगे, आप लिखिएगा प्रश्नोत्तर संख्या, प्रश्नोत्तर संख्या, प्रश्नोत्तर संख्या लिखने के बाद देखिए आपको क्या करना है, कहो था पांचवा है तो पाँच कर लीजिएगा और इस तरह आप कर लीजिएगा। ठीक है, अब देखिए वो कह रहा है कि वह अनुपात ज्ञात कीजिए जिसमें बिंदु ए पाँच का माइनस छः और बी माइनस एक का माइनस चार को मिलाने वाले रेखाखंड को वाई अक्ष किस वाई अक्ष विभाजित करता है। इस विभाजन बिंदु के निर्देशांक भी आपको ज्ञात करना था। पहले इस तरह आप रेखा बना लीजिए, रेखा बना लेंगे ना फ्रेंड्स तो सबसे अच्छा पड़ेगा आपको। देखिए यहाँ पे ए है और यहाँ पे बी है, यहाँ पे ए का निशान कितना है पाँच कामा माइनस छः कर लीजिए और बी का क्या है आपका माइनस एक कामा माइनस चार कर लीजिए। ठीक है, अब कह रहा है कि मिलाने वाले रेखाखंड को वाई अक्ष को विभाजित करता है, यहाँ पे कोई बिंदु अपने तरफ से मान लीजिए, अब इसका मान सी दे दीजिए। ठीक है, अब देखिए कह रहा है ना कि इसको किस अनुपात में वाई अक्ष विभाजित कर विभाजित करता है। जब वाई अक्ष का नाम लेगा तो आपका उस समय यक्स का मान क्या होगा जीरो, तो उस समय इस बिंदु का निशान कितना होगा जीरो कामा वाई हो जाएगा, जीरो कामा वाई होगा। ठीक है फ्रेंड्स, अब देखिए अब इस ए बी को किस अनुपात में, यहाँ से आप एम वन मान लीजिएगा, इसको एम टू मान लीजिएगा। ठीक है, अब इस सवाल देखिए इतना करने के बाद आप इसको क्या मानेंगे यक्स वन, यहाँ पे वाई वन, यहाँ पे यक्स टू, ये वाई टू होगा, ये कैपिटल यक्स होगा, ये कैपिटल वाई होगा। ठीक है, अब देखिए इस सवाल को हल कैसे करेंगे। अब यहाँ पे मानेंगे, देखिए बना लिया आप, यहाँ पे मान लीजिएगा माना। ठीक, अब मानने के बाद क्या लिखेंगे कि ए बी, ए बी, ठीक है, लिखेंगे ए बी को वाई वाई अक्ष, वाई अक्ष, वाई अक्ष विभाजित करता है, विभाजित, विभाजित करता है, करता है किस अनुपात में, एम वन एम टू माने है ना, तो यहाँ पे एम वन एम टू रखा दिखा दीजिएगा, एम वन अनुपात एम टू। ठीक, अब चलिए अंतर विभाजन, देखिए इसमें सवाल में कहीं नहीं कहा था ना बाह्य विभाजन, तो हमेशा जब भी नहीं कहेगा तो आपको अंतर विभाजन वाला फार्मूला लिखिए, यहाँ लिखिए अंतर विभाजन, अंतर विभाजन, विभाजन, अंतर विभाजन लिखने के बाद देखिए आपको क्या करना है, फार्मूला लिखना है। चलिए अभी अंतर विभाजन वाला फार्मूला लिखे थे फ्रेंड्स ना, चलिए लिखते हैं उसको। क्या है आपका capital X comma capital Y बराबर M one X two M two X one upon M one plus M two comma M two M one Y two plus M two Y one upon M one plus M two, M one plus M two कर लीजिए, कोष्टक बंद कर लीजिए। चलिए यहाँ पे मान रख लेते हैं सबका। यक्स कामा वाई का मान कितना है, देखिए यक्स कामा वाई का मान है जीरो कामा वाई। अब यहाँ पे जीरो इसलिए लिया है फ्रेंड्स, आपको पहले बता चुके हैं कि जब वाई अक्ष को काटेगा तो उस समय यक्स इक्वल टू जीरो रखना है, लेकिन जब यक्स अक्ष को काटेगा तो उस समय वाई का मान जीरो रखना है। इस चीज़ को ध्यान दीजिएगा, ठीक है। यहाँ पे क्या है आपका जीरो कामा वाई बराबर एम वन का मान कितना है आपका, एम वन का मान एम वन है, यक्स टू का मान कितना है, यक्स टू का मान है माइनस एक, तो माइनस एक रख लीजिए। एम टू का मान कितना है आपका, एम टू है, यक्स वन का मान है आपका पाँच, रख लीजिए अपान M one plus M two रहने दीजिए, M one plus M two plus M one का मान आपका एम वन है, सॉरी दोस्तों यहाँ पे कामा रहेगा, ठीक है, एम वन गुणे वाई टू का मान कितना है आपका माइनस चार है, तो माइनस चार रखिए, प्लस एम टू गुणे वाई वन का मान कितना है माइनस छः, तो माइनस छः कर लीजिए अपान M one plus M two, M one plus M two, कोष्टक बंद कर लीजिए। अब देखिए इस सवाल को हल करते हैं। यहाँ पर कितना है जीरो कमा वाई है ना, तो जीरो कमा वाई रखिएगा, जीरो कमा वाई कोष्टक बंद। यहाँ पे गुणा करेंगे तो माइनस एम वन होगा प्लस पाँच M two upon M one plus M two comma minus चार एम वन, ये कितना हो जाएगा माइनस छः M two upon M one plus M two, M one plus M two, कोष्टक बंद कर लीजिए। अब देखिए फ्रेंड्स इसकी तुलना करेंगे दोनों पक्षों की, यहाँ पे लिखिएगा दोनों पक्षों की तुलना करने पर, दोनों पक्षों की तुलना करने पर, तुलना करने पर जब दोनों पक्षों की तुलना करेंगे तो क्या होगा आपका, अब देखिए जब दोनों पक्षों की तुलना करते जीरो का इससे तुलना कीजिए, वाई का तुलना करने से आपको एम वन एम टू का मान पता नहीं चलेगा, तो आपको जीरो वाला से यानी यक्स का मान, देखिए ये यक्स का है ना, तो इधर भी ये यक्स का है, तो यक्स के यक्स से ही तुलना करना है, तो यहाँ पे जीरो बरा क्या दिखाएंगे आप, माइनस एम वन प्लस पाँच M two upon M one plus M two. अब देखिए एम वन एम टू का जीरो में गुणा करेंगे तो क्या हो जाएगा, इधर जीरो हो जाएगा और यहाँ बचेगा माइनस एम वन पाँच एम टू, ठीक। अब देखिए एम वन की इधर पक्षांत का माइनस है तो इधर प्लस हो जाएगा, पाँच एम टू हो जाएगा। अब देखिए फ्रेंड्स क्या करना है कि एम वन एम टू की इधर कर लीजिए, तो एम टू यहाँ पाँच होगा तो यहाँ पे एक ले सकते हैं, यानी एम वन एम टू का अनुपात कितना आया आपका, एम वन अनुपात एम टू बराबर आ गया आपका पाँच अनुपात एक, ठीक है। इस तरह इसको घेर लीजिएगा। अब देखिए फ्रेंड्स इस सवाल में कहा क्या रहा है, इस सवाल में आपको यहाँ पे दिखाते हैं, सवाल में कह रहा था कि वाई अक्ष को विभाजित करता है, तो एम वन एम टू का अनुपात निकाल के आपने बता दिया कि कितने में विभाजित कर रहा है। लेकिन फ्रेंड्स यहाँ पे एक चीज़ और आपसे पूछ रहा है, यहाँ पे देख सकते हैं आप कि यहाँ पे इस विभाजन बिंदु के निर्देशांक भी ज्ञात करना है। तो विभाजन बिंदु के निर्देशांक ज्ञात करना रहेगा ना, तो आपको क्या करना है कि यहाँ पे यक्स का मान तो आपको पता है कि जीरो होगा, यक्स का मान जीरो होगा। अब y की तुलना इससे कीजिएगा, ठीक है। चलिए यहाँ पे करके आपको बताते हैं कि कैसे करना है आपको, यहाँ ही पे कर लेते हैं। देखिए y बराबर क्या है आपका, माइनस चार एम वन माइनस छः M two upon M one plus M two, ठीक। अब यहाँ पे क्या कीजिए, y का मान ज्ञात कर लीजिएगा। देखिए y बराबर क्या होगा, माइनस चार गुणे एम वन का मान कितना है, देखिए एम वन का मान पाँच है, एम टू का मान कितना है, एक है, ठीक है। एम वन का मान है पाँच, तो यहाँ पे पाँच रखिएगा, माइनस छः गुणे एम टू का मान कितना है, एम टू का मान एक है तो एक रख लीजिएगा, अपान पाँच प्लस एक कर लीजिएगा। देखिए y बराबर गुणा कीजिए पाँचों के बीच, तो माइनस बीस, छः एक एम छः, ठीक है। पाँच और एक कितना हो जाएगा आपका, पाँच एक छः हो जाएगा, ठीक। अब देखिए y बराबर कितना हो जाएगा, माइनस छब्बीस और बटा के छः, देखिए तेरह बार में दो से कटेगा, तो कितना हो जाएगा y बराबर तेरह माइनस तेरह बटा के दो। अब देखिए फ्रेंड्स, अब निर्देशांक क्या हो जाएगा इसका, इसका निर्देश विभाजन बिंदु का निर्देशांक लिखिए। देखिए यही आंसर पूछा था, विभाजन, विभाजन बिंदु का निर्देशांक, बिंदु का निर्देशांक, निर्देशांक कितना है, यक्स जीरो का मान निर्देशांक यही है ना, जीरो का मान वाई, तो आपका तो जीरो रहेगा, वाई का मान कितना है माइनस तेरह बटा के दो, ये हो जाएगा आपका विभाजन बिंदु का निर्देशांक, ठीक है फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स देखिए ये आपका हो गया आंसर। तो फ्रेंड्स इसी प्रकार से आपको यहाँ पे महत्वपूर्ण निर्देशांक ज्यामिति से पांच इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बताएं, इन्हीं पांचों में से आपके बोर्ड के एग्जाम में आएगा, तो इन पांचों प्रश्नों को आप जरूर देखिएगा, ठीक है फ्रेंड्स। आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें।